तो टॉपिक क्या है, DALLAH DRIVING SCHOOL। ये वीडियो अभी तक किसी की चैनल पे आपने नहीं देखी होगी। तो आज के वीडियो का टॉपिक आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग है। कोचिंग कैसे होगा, टेस्ट कैसे होगा, कंप्यूटर का क्लास कैसे होगा, रोड पे कैसे गाड़ी चलाएंगे।
Jawaid vlog में आपका स्वागत है। आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा लें ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आ जाए।
हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे से होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया इतना सारा प्यार देने के लिए। सब्सक्राइबर फटाफट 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 बढ़ रहे हैं, ठीक है। और ठंड भी लग रही है बहुत ज़बरदस्त, देख रहे हो। सुबह सुबह गाड़ी में बैठता हूँ ना तो हीटर लेकर के बैठता हूँ। हीटर लेकर मतलब समझे, गरम गरम चाय और गाड़ी की गरम एसी, इतनी चिल्ड है भाई, बहुत बहुत ठंडा है यहाँ पे, बहुत ठंडा है। रूम में तो डबल डबल कंबल लेके सो रहा हूँ। तो आज के वीडियो का टॉपिक आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग है। जो पुराने हैं उनको तो मालूम ही होगा, जो नए हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी वीडियो है। ये वीडियो आज तक अभी तक जैसे मैं लेके आ रहा हूँ, ये वीडियो अभी तक किसी की चैनल पे आपने नहीं देखी होगी। कोई भी बंदा ऐसी वीडियो आपको नहीं डाल के दिखाया होगा यूट्यूब पे, जो मैं आपको डाल के दिखाऊंगा और आप देखोगे, ठीक है। तो टॉपिक क्या है, DALLAH DRIVING SCHOOL। Saudi में अगर हम ड्राइविंग जॉब पे आ जाते हैं, DALLAH DRIVING SCHOOL में कोचिंग कैसे होगा, टेस्ट कैसे होगा, कंप्यूटर का क्लास कैसे होगा, रोड पे कैसे गाड़ी चलाएंगे और पार्किंग कैसे करेंगे। गाड़ी मेन चीज़ है भाई, पार्किंग कैसे करेंगे। तो ये सारी वीडियो आज आपको मिलने वाली है एक साथ, ठीक है। तो फिर मिलते हैं आगे वाली वीडियो में। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वन टू थ्री। जी दोस्तों, तो शुरू करते हैं। वीडियो में मैंने आप लोगों को जहां तक हो सका है मैंने वहां तक एडिटिंग करके दिखाया है, क्योंकि कुछ कुछ पार्ट मेरे खुद के हैंड का है, कुछ कुछ पार्ट किसी और का है, मतलब कि वो DALLAH SCHOOL का ही है, ठीक है। जो वीडियो में कुछ कुछ पार्ट आपको मेरा मिलेगा वीडियो, कुछ कुछ पार्ट DALLAH DRIVING SCHOOL की, मतलब कि मैं वीडियो वहाँ से लेकर के कॉपीराइट नहीं आए तो मैंने उसका इलाज कर लिया है आप लोगों के लिए, ठीक है ना। रिस्क आप लोगों के लिए मैंने ले लिया है, तो आप लोग सपोर्ट करना, वीडियो को पूरा वायरल कर दो, फैला दो, ठीक है। तो मैंने एडिटिंग की है जहाँ तक हो सके, पार्ट बाय पार्ट मैं अगर बनाता था बहुत लंबी वीडियो बनती, तो इसीलिए मैंने एक ही में अटैच कर दिया है। तो इस वीडियो को आप थोड़ा सा भी मिस मत करना, थोड़ा सा भी मिस मत करना। हाँ, इस वीडियो को आप बार बार देख सकते हो कि मैं सिखा कैसे रहा हूँ, बता कैसे रहा हूँ। पार्किंग की वीडियो भी इसमें ही है, क्योंकि मैंने एक ही बार में पूरी वीडियो अपलोड कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को समझने में आए कि कौन सा काम कैसे कैसे शुरू होगा, हम कैसे DRIVE SCHOOL में जाएंगे, कैसे कहाँ पे बैठेंगे, कैसे वो कौन सा पेपर देगा, टीचर कैसे हमें बताएगा, क्या सिखाएगा, ठीक है। आप समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूँ। अगर आप समझ रहे हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो। अगर मेरे चैनल पे आप पहली बार आए हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो और वीडियो में सबसे पहले लाइक बटन दो। जब वीडियो आप पूरा देख लो तो कमेंट करो आपका ओपिनियन क्या है मेरी वीडियो के बारे में, या आपको कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हो कमेंट में, ठीक है। तो पार्ट बाई पार्ट मैं बताना चाहता तो बहुत लंबी वीडियो बनती, इसलिए मैंने शॉर्ट में बना दी आप लोगों के लिए। स्टार्टिंग करोगे वीडियो तो आपको कोचिंग कैसे होगा, कहाँ पे जाएंगे, स्कूल कहाँ पे होता है, मतलब नॉर्मल सी हर जगह स्कूल अलग अलग एड्रेस पे होता है, बट मैंने जो बताया ऐसे आप देख लो, उस हिसाब से अपना जज कर लेना। कोचिंग कैसे होगा, टीचर हमें कैसे सिखाएगा, कैसे पढ़ाएगा, इसके बाद कंप्यूटर कैसे होगा, इसके बाद गाड़ी की ड्राइविंग, अगर हमें ड्राइविंग नहीं मालूम है, मुझे अगर ड्राइविंग नहीं मालूम है और मुझे ट्रेनिंग के लिए स्कूल में भेज देते हैं हमारे कफील, तो वो हमें कैसे गाड़ी सिखाएंगे, गाड़ी चलाना कैसे सिखाएंगे वो ट्रेनिंग वाले, तो वो ऑटोमेटिक मशीन वगैरह, वो हर चीज़ स्क्रीन वगैरह सब कुछ है, वीडियो में देखना आप। इसके बाद आ जाओ आप तो सर होंगे, वो सर जो है ना अरबिक में बता रहे होंगे, बट मैंने सब वीडियो को ट्रांसलेट कर दिया है हिंदी में, ठीक है, इसलिए उस वीडियो को किसी ने देखा नहीं आज तक, बट मैंने ढूंढ के निकाला आप लोगों के लिए। भाई आप लोगों का प्यार इतना मिल रहा है कि क्या बताएं। कोशिश करेंगे हम एडिटिंग में, परसों से एडिटिंग में लगाऊं आप लोगों के लिए, और आज वीडियो ला रहा हूँ आपके लिए, तो अच्छा लगता है आप लोगों तक बात शेयर करने में, बताने में, ठीक है। तो वो सर हर चीज़ बता रहे हैं कैसे गाड़ी चलानी है, कैसे क्या चलाना है, तो मैंने ट्रांसलेट कर दिया आप लोगों के लिए ताकि आप लोगों को आसानी हो, ठीक है ना। तो आप लोग अपना प्यार बनाओ और वीडियो को पूरा देखो और एक एक पॉइंट को अच्छे से देखो, खास करके रिवर्स पॉइंट जरूर देखना, ठीक है। वीडियो ऊपर, वीडियो सामने से भी दिखाया गया है, वीडियो आगे से भी दिखाया गया है, वीडियो गाड़ी से उतरने के बाद भी दिखाया गया है, ठीक है। तो हर चीज मैंने इंक्लूडिंग कर दिया पार्ट बाई पार्ट फोटो के साथ में, तो आप समझ लेना, देख लेना। याद रहे, थोड़ी सी भी आप वीडियो छोड़ दोगे तो आप पार्ट मिस कर जाओगे, ठीक है। तो अगर आपके फैमिली वाले कोई जाने वाले हैं या आपके फैमिली वाले जा रहे हैं या आपके फैमिली वाले पहुंच गए, उनको डर लग रहा है कि कैसे टेस्ट होगा, कैसे क्या होगा, तो आप मेरी वीडियो उनको भेज सकते हो और बोल देना उनको भी चैनल सब्सक्राइब करे, वो भी किसी और को दे, ठीक है। तो फिर आप लोग वीडियो एंजॉय करो। इसके बाद अब मैं अगले दूसरे दिन वाली वीडियो में मिलूंगा, ठीक है। आप लोगों को पूरा अच्छे से मिल जाएगा पूरा व्यू, व्यू बोले तो ए टू जेड, ठीक है। ये वीडियो एकदम परफेक्ट बनने वाली है आप लोगों के लिए भाई, जबरदस्त वीडियो मैंने एडिटिंग की है, तो आप लोग प्यार बनाओ और भाई को याद करो, प्यार दो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, लाइक तो करना है आप लोगों को, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और सुनो, एक मिनट, एक मिनट रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ। ऐड अगर आए ना तो चलने देना प्लीज, ठीक है, क्योंकि मैंने आप लोगों के लिए एडिटिंग की सॉफ्टवेयर दूसरी बाय की है, दूसरी एडिटिंग सॉफ्टवेयर मैंने खरीदी है, तो कुछ आना चाहिए ना। तो ऐड आए तो पूरा चलने दिया करो, स्किप मत करना, ठीक है ना। चलिए आप देखो आगे की वीडियो।
जी दोस्तों, ये DALLAH SCHOOL है, ठीक है ना, रियाद का।
ये आपको अब्दुल्ला सिटी के पास में है, ठीक है ना, King Fahd road Abdullah city. ये आप देख सकते हो मेन गेट, इसके पीछे जो बिल्डिंग देख रहे हो ना, ये अब्दुल्ला सिटी है, ठीक है। ये पूरा स्कूल का रास्ता है, ये ऐसे ही गेट बना होता है, हर जगह होता है अलग अलग डिज़ाइन का, ठीक है। ये अंदर में ये सारे रूम नंबर बने हुए हैं, रूम नंबर दो, तीन, चार, पाँच, इस तरीके से ये पूरा स्कूल का कंपस हो गया पूरा, ठीक है। इसके बाद ये देखिए, ये टीचर है, ये जो टीचर हैं ये आपको ऐसे ऐसे सिखाएंगे, बताएंगे आगे चल के, ठीक है। इसके बाद ये देखिए, ये ऐसा कंप्यूटर का सिस्टम रहेगा जो गाड़ी चलाने के लिए सिखाते हैं ऑटोमेटिकली। और ये किताब है जो कि हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, बंगाली, मतलब कि जितनी भी लैंग्वेजेज है, सारे लैंग्वेज में जो भी मतलब कि हम कंप्यूटर में टेस्ट देंगे उस सारी चीज़ों का इस बुक के अंदर में अवेलेबल है। कैसे क्या है, नहीं है, कैसे गाड़ी चलाना है, कहाँ पे गाड़ी रोकना है, कौन सा ट्रैफिक का लाइन है, कौन सा रोड है, ये कितनी की स्पीड है, पार्किंग कैसे करेंगे, ये रास्ता बंद है कि क्या है, देख सकते हो आप। ये अरबिक है, ये बंगाली है, मतलब कि सारे लैंग्वेजेज का आपको यहाँ पे बुक मिलेगा। ये देख लो, सवारी चालक, ठीक है। इसके बाद ये अरबिक वाली बनी हुई है, ये उर्दू है, ठीक है। इसके बाद ये देखिए, ये ड्राइवर के लिए गाइड, देख रहे हो, हिंदी की बनी हुई है। यहाँ पे देखो, ये सारे लैंग्वेज की जो भी है, ये देखो, ये फिलिपिन फिलिपिनो लोगों की है, मतलब कि सारे लैंग्वेज की इन्होंने जो है ना बुक बनाई हुई है कि जो जिस भाषा को जानता है, जो जिस देश का है, क्योंकि सऊदी में तो आपको पता है कि बहुत सारे इकट्ठे देश के लोग आते हैं, सब लोग यहाँ पे काम करते हैं, तो हर किसी को ड्राइविंग लाइसेंस बनाना होता है। तो इसलिए इन्होंने ये सब सारे लैंग्वेजेस का जो है ना इन्होंने भाषा का किताब बनाया हुआ है, ठीक है। तो ये देखो, ये सारा चीज़ इसमें हर एक डिटेल दिया हुआ है, ठीक है ना। आपके ड्राइविंग लाइसेंस से लेकर के, ड्राइविंग टिप्स से लेकर के, road tips, driving tips, accident tips, मतलब कि सारा कुछ दिया हुआ आपको, मेडिकल टिप्स देख सकते हो। ये अंदर में ये सारे सवाल जवाब, ठीक है, ऐसे ही सारे सवाल जवाब हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे आएंगे, ठीक है ना। जैसे ये जो लिखा हुआ है, हिंदी का होगा तो हिंदी में ही आएगा, इंग्लिश का होगा तो इंग्लिश में आएगा, जो भाषा आप चूज़ करते हो उसके हिसाब से ये पूरा DALLAH का बुक है। जब आप आओगे तो ये आपको दिया जाएगा, ठीक है ना। आगे क्लास में मिलते हैं। ये देखो, ये स्कूल है ड्राइविंग लेवल, ये हॉल नंबर चार है, ये वेटिंग रूम होता है, हर जगह सेम होता है, ये वेटिंग रूम है ड्राइवर लोगों का। इसके बाद ये क्लास है, जब आपका सब कुछ हो जाएगा, अंदर में पेपर वगैरह सब जमा हो जाएगा, ठीक है, तो पहले आपका आई टेस्ट होगा। आई टेस्ट होने के बाद जब सब कुछ में आप पास हो जाओगे तो आपका फिर से क्लास चालू होगा, पैसा वैसा जमा करने के बाद, ठीक है। पैसा का बात अपना कफील का बात कफील से किया जाएगा, कि पैसे के बाद मैं नहीं बोल बाल कर रहा, ठीक है। ये आपको क्लास में बैठा देंगे, तो हिंदी का क्लास अलग, इंग्लिश का क्लास अलग, सब जगह का क्लास अलग अलग होता है, ठीक है। और कभी-कभी क्या होता है कि सब लोगों को इकट्ठे मिक्स कर देते हैं, ठीक है। ये देखो सर जो है ना, ये सबको बुक दे रहे हैं, वही बुक जो मैंने बोला है कि हिंदी, इंग्लिश, बंगाली, जो जिसके अंदर में सारे सवाल जवाब होते हैं। ये बुक हो गया अलग, और दूसरा वो एक आप जो देख रहे हो नीचे, ये बुक के नीचे जो एक पड़ी हुई है बड़ी सी लंबी सी बुक, जो पेपर पड़ा हुआ है जिसमें सारा चिन्ह बना हुआ है, जो जो चिन्ह आपको एग्जाम्पल देना है। देखो ये आपको एग्जाम्पल बता रहे हैं, आपको कोचिंग दे रहे हैं। ये तीन घंटे की क्लास चलेगी आपको, ठीक है, तीन घंटे की आपकी क्लास चलेगी। ये ये हर चीज़ बताएंगे आपको यहाँ पे, ये को इसका मार्क क्या है, इसका मतलब क्या है, वो हर चीज़ अपने भाषा में, हिंदी वाला जो है ना हिंदी में समझा देगा, ठीक है ना, अरबी वाला अरबी में समझा देगा, इंग्लिश वाला इंग्लिश में समझा देगा, बंगाली वाला बंगाली भाषा में समझा देगा, ठीक है। तो सब चीज़ का एक एक मार्केबल आपको बता देगा सब चीज़ का। देखो ये आपको बुक दिखा रहा है कि देखो इस बुक में भी सेम बना हुआ है, वैसे ही सेम आपका जो है कंप्यूटर स्क्रीन पे बना रहेगा, ठीक है, सारी चीज़ बनी रहेगी आपको। अब ये देखिए सर इस स्टूडेंट को बुलाया है कि बताओ इस चिन्ह इस चिन्ह का क्या नाम है, इस चिन्ह को क्या बोलते हैं, ठीक है, इस चिन्ह से क्या मतलब होता है। तो ये आपको ये पूछ रहा सवाल जवाब, इससे पूछ लिया गया सवाल जवाब, अभी दूसरे से पूछा जा रहा है। चलो बताओ इसका ये कौन सा सवाल है, ये कौन सा चिन्ह है, ये क्या है नहीं है, ठीक है। ये देखो अभी इनसे पूछ रहा है कि हाँ चल बता ये वाली ये इसका मतलब क्या है, ठीक है, चल इसका मतलब क्या है, ठीक है, ये इसका मतलब नो एंट्री है, ठीक है। तो ये सब लोगों से ऐसे ही है, देखो ये सबसे पूछ रहे हैं कि किसका मतलब क्या है नहीं है, सब लोगों से सब पूछ रहे हैं, क्योंकि इसी सब का जवाब जो है आपको कंप्यूटर में देना है, समझ गए ना, कंप्यूटर का क्लास में देना है आपको। तो ऐसे ही आपको स्क्रीन में दिखाया जाएगा। ये ऐसे इन्होंने ये लटका दिया है एक तरह से, ये बोलते हैं ना बोर्ड की तरह लटका दिया था, कहीं कहीं पे आपको वो क्या बोलते हैं वो सॉरी फोकस के द्वारा दिखाते हैं, कंप्यूटराइज के द्वारा, कंप्यूटर के द्वारा बताते हैं आपको, ठीक है ना, सैटेलाइट के द्वारा, ठीक है, सैटेलाइट के माध्यम से दिखाया जाता है। इसके बाद ये देखिए ये ऐसा ही है, सब लोग सवाल जवाब कर रहे हैं आप लोगों को, ऐसे ही आप आप लोग का भी ऐसे ही होगा सेम, ठीक है। ये सब होने के बाद आपको जाना है ट्रैफिक पुलिस डिपार्टमेंट, ये कंप्यूटर रूम में जाना है। जब आप कंप्लीट कर लोगे तो वहाँ से जब सारे सवाल जवाब आपको याद हो जाएंगे तो ये यहाँ पे आप आओगे, ऐसे खड़े रहोगे जैसे ये है, ये वाला हेडफोन अब अपने कान में लगाओगे, ठीक है। यहाँ पे आपका स्क्रीन पे नाम लिखा रहेगा, ठीक है, मोहम्मद जावेद आलम स्क्रीन पर नाम लिखा रहेगा। आपको भाषा चूज़ करना है, हिंदी, इंग्लिश, बंगाली, तो हिंदी हम चूज़ करेंगे। जैसे ये सर अरबिक अरबिक वाले हैं, मैं तो ट्रांसलेट कर रहा हूँ, तो इन्होंने अरबिक चूज़ किया है। तो यहाँ पे देखो चिन्हास बना हुआ है, ये रेड लाइट है। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि ये जो चिन्ह बना हुआ है ये क्या चीज़ का है, ये लाल है या हरा है। तो देखो ये टिक लग गया, मतलब कि सवाल का जवाब सही दिया गया है, ठीक है। तो बीस क्वेश्चन दिया जाएगा, बीस क्वेश्चन में आपको सोलह क्वेश्चन का जवाब देना है, ठीक है। जब आप कंप्लीट कर लोगे तो यहाँ पे आपका जो है नाम खत्म हो जाएगा। जब ये सब होने के बाद तो आपको ड्राइविंग टेस्ट दी जाएगी। ये देखो ऐसा कंप्यूटराइज वाला टेस्ट रहेगा मशीन के द्वारा, मतलब कि गाड़ी रोड पे नहीं चलाना है। जैसे आप नए नए आ रहे हो तो आपको रूम के अंदर ही गाड़ी दी जाएगी, ऐसे ही कंप्यूटराइज्ड वाली, तो ये आपको चलानी रहेगी। ये देखो ये सब लोग खड़े हैं, ये बता रहे हैं सर सबको कैसे चलाना नहीं चलाना है, यहाँ पे आपको दिखाई देगा हर चीज़, ये समझाएंगे आपको, ठीक है। इसके बाद हम आपको ले चलते हैं रोड टेस्ट पे। रोड टेस्ट में गाड़ी कैसे चलाना है नहीं चलाना है।
तो ये सर बता रहे हैं कि ये पूरा कैंपस है, पूरा ग्राउंड है पूरा, यहाँ पे हम अभी ऐसे ऐसे गाड़ी चलाएंगे, ठीक है, यहाँ पे घुमाएंगे, यहाँ पे बताएंगे, ये सारी चीज़ें अभी हम आपको शेयर करते हैं, ठीक है ना। ये सर अरबी में बोल रहा था, मैंने ट्रांसलेट कर दिया है, ठीक है ना। तो ये सारा अरबी मतलब कि ये पूरा कैंपस है, ये पूरा जो है ग्राउंड जो है DALLAH का है, ठीक है। अंदर में पूरा पार्किंग है, गोल चक्कर है, मतलब कि दवार, मतलब कि राउंड अबाउट, ठीक है। तो ये आ गए भाई साहब गाड़ी लेकर के। ये जो है ना पैदल क्रॉस करने वाला जगह है, ठीक है, इस पे आप ध्यान देना है। ये अगर बना होगा तो आपको ध्यान से जाना है। यहाँ पे अगर आप ड्राइविंग में टेस्ट दोगे तो यहाँ पे वन टू थ्री गिन लेना तो क्रॉसिंग करना, ठीक है। इसके बाद जहाँ पे स्टॉप लिखा होगा वहाँ पे स्टॉप पे आपको रुक जाना है। ये देखो अभी मैं इस पे इसको कुबरी बोलेंगे, फ्लाईओवर बोलेंगे, कुबरी, ठीक है। तो इस पे आपको आराम से लेके जाना है। इस पे ना मार्क बना होता है, वो मार्क के बारे में बताता हूँ अभी आपको। तो ये देखो ये भाई साहब लेके जा रहे हैं ऊपर, ठीक है, ये लेके गए और ये रुक गए। क्यों? आगे में एक लाइन बनी हुई है, स्टॉप लाइन, स्टॉप लाइन रुकी है तो वहाँ पे आपको रुकना है, वन टू थ्री अपने अंदर गिनना है और फिर निकल जाना है, ठीक है। पुलिस आपको बताएगा राइट चलना है या लेफ्ट चलना है, वो बताएगा आपको, पुलिस भी बताता है। अभी तो भैया भाई खाली लेके जा रहे, देखो ये आप आगे से मैं दिखा रहा हूँ आपको। तो ये भाई साहब लेके आ गए, आने के बाद देखो ये आई बटा आई बना हुआ है, यहाँ पे स्टॉप बना हुआ है, तो इन्होंने रोक दिया था गाड़ी। ऐसे ही आपको भी करना है, ठीक है। हर जगह का अलग अलग सिस्टम होता है, तो अपने हिसाब से देख लेना, वो बताएंगे आपको, टीचर जो है ना स्कूल में बताएंगे आपको कि कैसे क्या करना है नहीं करना है। ये देखो फिर ये रेड लाइट है, अब यहाँ पे आप ग्रीन है तो क्रॉस कर जाओगे, अगर रेड होगा तो रुक जाओगे, ठीक है। तो ये सब हो गया, ठीक है। ये देखो भाई साहब अभी गाड़ी लेके आ रहे हैं, ये सीधा सीधा लेके आ रहे हैं। आपको बस नॉर्मल बीस से तीस की स्पीड में गाड़ी चलानी है, ना कि पचास की स्पीड में यहाँ पे, ठीक है ना। बीस से पच्चीस से तीस की स्पीड में गाड़ी चलाना है आपको, ऑटोमेटिक गाड़ी रहेगा, ठीक है ना। अभी देखो ये भाई साहब ये रिवर्स में पार्किंग करके दिखा रहे हैं, देखो ये रिवर्स में कैसे पार्किंग कर रहे हैं, ठीक है। तो अंदाज अपने आप हो जाएगा जब आप ड्राइविंग की टेस्ट में पास हो जाओगे, ट्रेनिंग पूरी आपकी कंप्लीट हो जाएगी तो, ठीक है। इसके बाद देखो ये भैया आगे से निकल गए, सीधा सीधा जाएंगे, मतलब कि ये सेम है जैसे मैंने बताया ना आपको। देखो ये यहाँ पे स्टॉप लिखा है, ये रुक जाएगा, रुक गया। तो ये सर जिस दिन आपका टेस्ट होगा उसके एक दिन पहले ही आपको हर चीज़ आपको शेयर कर देंगे, ठीक है ना। हर बात आपको बता देंगे कि यहाँ पे आपको ऐसे चलाना है, वहाँ पे आपको ऐसे चलाना है, ऐसे ऐसे आपको ट्रेनिंग देना है, यहाँ पे बताना है। तो ये सर वही बता रहे हैं आपको कि आपको ऐसे ऐसे ट्रेनिंग देना है। देखो वहाँ पे स्टॉप लिखा हुआ है तो उस बंदे ने गाड़ी रोक दिया। ये हुआ गोल चक्कर, राउंड अबाउट, मतलब कि अरबिक में दवार, समझे। दवार में आपको एकदम गोल गाड़ी लेके चलना है। ये देखो जैसे जैसे लेके जा रहे हैं आराम आराम से, स्पीड लेके नहीं चलना है। दवार में आपको बीस की, पंद्रह से बीस की स्पीड में ठीक है आपका, ठीक है। ये देखो कैसे लेके जा रहे हैं अपने लाइन बाय लाइन। देखो तीर का निशान बना हुआ है, मैं ऊपर से दिखा रहा हूँ आपको, तीर का निशान बना हुआ है एकदम आराम से। स्पीड, आप अगर स्पीड चलाओगे ना तो फिर आपका लाइन क्रॉस कर जाएगा, तो इसलिए आराम आराम से चलाना, घबराना नहीं है, ठीक है ना।
ये देखो पूरा गोल घुमा करके एट बना रहे हैं, एट जैसे अपने इंडिया में एट बनाने के वो मिलता है ना दिल्ली में, उसी तरीके से ये एट बना रहे हैं। तो इतना हार्ड होता नहीं है, बट यहाँ पे दिखा रहे हैं ये लोग, ठीक है। ट्रेनिंग के बेसिस में मैंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है ना। अब ये आपको गाड़ी लेके घूम गए हैं, अभी हम सीधा जा रहे हैं, ठीक है, सीधा लेके जा रहे हैं गाड़ी। अब ये इधर से इसमें चले गए जान के, अभी देखो आगे जाके स्टॉप लिखा है यहाँ पे, तो यहाँ पे रुक जाना है, स्टॉप में रुक जाना है, राइट और लेफ्ट देखना है आपको, अपने आंखों से देखना है, ठीक है। वन टू थ्री गिन के फिर निकल जाना है। तो निशान बना होगा आगे से कि राइट मुड़ना है या लेफ्ट मुड़ना है, ठीक है ना। तो हमेशा याद रखना कि अगर कहीं से निकलते हैं तो लेफ्ट जा सकते हैं। ट्रेनिंग के अंदर मैं बता रहा हूँ, बाकी रोड की बात तो अलग हो गई। तो यहाँ पर निशान बना रहेगा आपको। ये हो गया आपको पार्किंग का टेस्ट। ये दो गाड़ियों के बीच में गाड़ी लगाना, इसको पैरेलल पार्किंग बोलते हैं। ये देखो भैया गाड़ी कैसे लेके आ रहे हैं, ये आगे लेके आ गए, ठीक है। अभी मैं साइड से दिखा रहा हूँ, उधर से भी दिखाता हूँ आपको, रुक जाइए। देखो अभी इसने पूरा जो है ना स्टीयरिंग पूरा राइट काट दिया, स्टीयरिंग जो है ना पूरा राइट काट दिया, ठीक है। राइट काटने के बाद ये पीछे लेके शीशा में देख लिए, देखो गए, अब वहाँ से ये पूरा लेफ्ट काट दिए, एक ही बार में पूरा लेफ्ट, फर्स्ट में पूरा राइट एंड इसके बाद सेकंड में पूरा लेफ्ट। देखो पूरा लेफ्ट था ना स्टीयरिंग, अब ये अब सीधा करके आगे जाएंगे, गाड़ी पार्किंग हो गई, परफेक्ट, ठीक है। अब मैं फिर से आपको पीछे से दिखाता हूँ, साइड से दिखाता हूँ, ठीक है ना, समझ में आ जाएगा आपको। चलिए मैं आपको साइड से दिखाता हूँ। ये देखिए अभी गाड़ी कहाँ वाले इन्होंने खड़ा की है। ये जो लाल डब्बा है ना रखा हुआ, मान लो ये गाड़ी है, ये गाड़ी के पीछे से ये पूरे ने पूरा राइट काट दिया, देख लो कैसे काट रही है, ध्यान से देखो। और ये पूरा लेफ्ट ले लिए एक ही बार में। ये देखो कोई भारी काम नहीं है यार, कोई भारी काम नहीं है, एकदम आसान है। आप देख लो कितना इजी, इन्होंने कितना आसान से पार्किंग कर दिया, ठीक है। तो आप ध्यान देना इस पर, बहुत आसान है reverse parking करना, और सबसे हार्ड भी यही है, ठीक है, सबसे आसान भी यही है, बहुत ईजिली। अब देखो ये भाई ये गाड़ी निकालेंगे अभी, अभी दूसरा सीधा सीधा पार्किंग, ये तो कहीं कहीं पे ऐसा पार्किंग होता है और कहीं कहीं पे ना तिरछा पार्किंग होता है। तिरछा पार्किंग मतलब राइट की तरफ मुड़ा होगा तो लेफ्ट की तरफ मुड़ा होगा, ठीक है ना। पार्किंग में ध्यान देना कि डिसेबल बना होता है, पैर हाथ जिनका मतलब कि डैमेज होता है, मतलब कि जो डिसेबल होते हैं, डिसेबल मतलब आप समझ जाओगे, मैं कुछ बोलूँगा नहीं अभी, उस पर गाड़ी आप मत लगाया करना। ये देखो ये अभी सीधा सीधा ऐसा ऐसा ना मॉल में बना होता है इस तरीके से पार्किंग, जैसे ये इन्होंने करके लगा के दिखाया है अभी, ठीक है। अभी देखो ये गाड़ी लेकर के अब ये आपको सीधा लेके जाना है और आगे से गाड़ी घुमाना है। कभी-कभी क्या होता है ना, कहीं कहीं पे से हम गाड़ी लेके निकलते हैं छोटे जगह से, तो वहाँ पे गाड़ी घुमाना पड़ जाता है, तो घुमाने के लिए हमें बहुत कम जगह मिलती है। अब जैसे देखो इन्होंने गाड़ी घुमाया, अब यहाँ से एक ही बार हम पूरा राइट पूरा लेफ्ट ले लेंगे स्टीयरिंग, पूरा लेफ्ट, देखा पूरा लेफ्ट लिया, अब सीधा राइट लेके निकल जाओ। एक ही बार में गाड़ी, चार बार घुमाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। कॉन्फिडेंस होना चाहिए भाई अपने ऊपर। अभी देखो ये सीधा गए लेकर के, अब देखो ये रिवर्स में लेके जाएंगे गाड़ी, अब मैं आपको आगे से दिखाता हूँ। ये देखिए, ये पूरा लेफ्ट इनका स्टीयरिंग था, ठीक है। अब देखो ये पूरा राइट, एक ही, एक ही बार पूरा राइट ले लेंगे। देख लो, मैं साइड से दिखा रहा हूँ ना आपको, देख लिया आपने, मैंने कहा ना आपको पूरा राइट लिया, अब सीधा लेफ्ट लेके निकल गए। लेकिन अब ये आगे से राइट मुड़ेंगे तो इनको ये इंडिकेटर दे के मुड़ेंगे, ठीक है ना। तो आप अगर राइट लेफ्ट करना तो इंडिकेटर आप अपने हिसाब से ध्यान में देना। अब ये भैया इसके अंदर गाड़ी लेके आएंगे, अब देखो आप देखते रहो, इसके अंदर गाड़ी लेके जा रही है, मैं साइड से दिखा रहा हूँ। इसके अंदर लेके जाएंगे, ये देखो कैसे एल्बो टाइप से गाड़ी लेके अंदर गए। अब ये अब गाड़ी को रिवर्स में वापस सेम लेकर के आएंगे, ठीक है। देखो सेम रिवर्स में लेके आएंगे, ये रिवर्स कर रहे हैं और लेफ्ट काटे, शीशा में देख रहे हैं वो पीछे का हिस्सा, और राइट काटे, एकदम सीधा से आ गए वापस। अब मैं आपको आगे से दिखाऊंगा, इनको थोड़ा पीछे जाने दीजिए, ये इन्होंने कैसे किया, ठीक है। आगे के, आगे के चक्का से, आगे के टायर से आपको मालूम पड़ जाएगा, ठीक है ना। ये देखो मैं अभी आपको आगे से दिखा रहा हूँ, ये आए भाई साहब आगे से, ये देख लो, ठीक है। ये पार्किंग हो गई गाड़ी। कहीं कहीं पे ऐसा भी जगह होता है जो जहाँ पे जगह कम होती है, ठीक है ना। तो हर चीज़ का एक्सपीरियंस लेना होता है भाई। अभी देखो इन्होंने सीधा एक ही बार राइट लेंगे स्टीयरिंग, ये देखो मैं इनके पास लेके आया हूँ मोबाइल, ठीक है ना। ये देख लो, अब ये देखो राइट काटा स्टीयरिंग, राइट लेते ही सीधा लेफ्ट, रिवर्स में वो देख रहे हैं शीशा में और निकल गए लेके गाड़ी, एक नंबर। और फिर राइट ले लिए स्टीयरिंग, पूरा राइट, लेकिन पीछे देखते रहना है आपको, ठीक है। अब देखो निशान सब बना हुआ ना रोड पे दाएं बाएं का, ऐसे ही निशान कंप्यूटर पे भी आपको आएगा। अभी आपको समझ में आ गया पूरा अच्छे से, ठीक है। यहाँ पे तीनों वीडियो है जो आपने नहीं देखी है वो वीडियो आप देख लीजिए, शायद आपके कोई काम की वीडियो हो यहाँ पे। और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो बीच में मेरा फ़ोटो लगा हुआ है, उस पर आप क्लिक कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। हो सके तो आप शेयर कर दीजिए और कुछ पूछना हो तो कमेंट कर लीजिए। शुक्रिया, लव you.